दोस्तों, क्या आपके भी मन में है ऐसी इच्छा कि आप एक परफेक्ट ब्लॉगर बने और एक अच्छा पैसा कमाए? दोस्तों, ब्लॉगर का मतलब क्या होता है कि जिसके माइंड माइंड में कोई ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि लोगों तक पहुंचाना चाहता है, वो भी लिख करके। दोस्तों, पहले के ज़माने में क्या होता था, लोग आत्मकथा लिखते थे, आर्टिकल्स लिखते थे। आज का ज़माना डिजिटल हो गया है, लोग अपनी ही आत्मकथा को डिजिटल रूप से लिखते हैं। वो आत्मकथा या कोई Technical सिस्टम या कोई जानकारी जो बुक्स में लिखी जाती थी वो शायद किसी किसी तक पहुंचती थी, लेकिन आजकल जो डिजिटल तरीके से हम लोग अपनी आत्मकथा यानी कि जो भी हमारे माइंड में होता है उसको लिखते हैं, वो ईजिली लोगों तक ट्रांसफ़र हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों के भी मन में ये चीज़ है कि हम ब्लॉगर बने तो आपको किन किन चीज़ों की तैयारी करनी चाहिए, क्या-क्या जानकारी आपको मतलब जानना चाहिए blogging स्टार्ट करने से पहले, और दोस्तों आपके पास क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल होनी चाहिए, आपको किस प्लेटफॉर्म पर पे जाके ब्लॉगर को स्टार्ट करना चाहिए, और मतलब आपके लिए परफेक्ट आप किस प्रोफेशन में जाना चाहते हैं। प्लस पॉइंट दोस्तों, अगर आप किसी फ्री प्लेटफॉर्म से स्टार्ट करते हैं या पेड, पेड मतलब यानी कि पैसे दे करके वहाँ से स्टार्ट करते हैं, तो दोनों में डिफरेंस क्या है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। और फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को एक बहुत बड़ी चीज़ बताने वाला हूँ कि इस चैनल पर SKP Technical पर blogging से रिलेटेड एक बहुत बड़ी सीरीज स्टार्ट होने वाली है, जिसका एक लंबा लेंथ चलने वाला है और उस पर टोटल आपको आज तक वही चीज़ें सिखाई जाएंगी जो आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। करोड़ों वीडियोज़ पड़े होंगे YouTube पर, लेकिन दोस्तों वो काम के नहीं होते हैं, क्योंकि आपको कोई भी वर्डप्रेस हो या ब्लॉगर हो उसके बारे में फुल ट्यूटोरियल आपको कोई फ्री में सिखाएगा नहीं, क्योंकि उसने खुद ही फ्री में नहीं सिखाए। ठीक है, वो किसी न किसी तरीके से आपसे पैसे ज़रूर लेगा, या हो सकता है आधी अधूरी जानकारी दे दे, लेकिन पूरी जानकारी के लिए आपसे पैसे ले। पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर इस चैनल पर आपको ए से लेकर के जेड तक टोटली जानकारी 100% आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। कहीं भी किसी भी सिचुएशन पर आपको कोई भी एक भी रुपया नहीं मतलब आपसे लिया जाएगा दोस्तों। और आपको मैं बताना चाहूँगा कि आपको यहाँ पर इस चैनल पर बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं, बहुत सारे ऐसे प्लगइन्स हैं जो कि मतलब पैसे लेकर के अक्सर पैसे से मिलते हैं क्योंकि वो पेड होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वो सारे एप्लीकेशंस, प्लगइन्स, सॉफ्टवेयर्स आपको 101% फ्री मिलेंगे, और वो भी हैकिंग नहीं बल्कि 100% जेन्युइन और लाइसेंस के साथ। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहूँगा कि सबसे पहले चलिए हम समझते हैं कि आखिर blogging है क्या। दोस्तों अगर मान लीजिए आपके मन में कोई टॉपिक है, चाहे वो Technical से रिलेटेड हो, कोई न्यूज़ हो, कोई आप अच्छा कहानी लिखना जानते हो या अच्छी अच्छी शायरी लिखना जानते हो या फिर जोक्स लिखना जानते हो, अगर आपको लगता है कि आप जो भी लिखना जानते हैं वो आपका 100% सेल्फ क्रिएटेड है, आपने कहीं से पढ़ा नहीं, कहीं से याद नहीं किया है और आप उसको इंटरनेट पर ला करके लो, लोगों के बीच साझा करना चाहते हैं, तो यही सबसे बेस्ट मौका है। चलिए हम समझते हैं blogging आखिर कब, कहाँ और कैसे स्टार्ट करनी चाहिए। दोस्तों blogging आप दो तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं, नंबर एक फ्री और नंबर दो पेड। अगर मैं बात करूं दोस्तों फ्री की, ठीक है, क्योंकि फ्री की तरफ लोगों का ध्यान ज़्यादा जाता है। अगर मैं बात करूं फ्री की तो दोस्तों अगर आप फ्री blogging स्टार्ट करना चाहते हैं तो फ्री के लिए आपको गूगल के ब्लॉगर सिस्टम पे आना पड़ेगा। दोस्तों अब मैं ब्लॉगर के बारे में बता दूं तो ब्लॉगर जो है वो गूगल का ही एक प्लेटफॉर्म है जहां पर आप अपना अकाउंट क्रिएट करके अपना एक blogging का सिस्टम इनेबल कर सकते हैं। वहां पर आप अपने मन चाहे अनलिमिटेड वर्ड्स में अपने आर्टिकल्स लिख सकते हैं और ब्लॉगर की मदद से एक ब्यूटीफुल आपकी वेबसाइट क्रिएट हो जाएगी। और वहाँ पर आपको एक कस्टम डोमेन भी मिलता है जिसका मतलब सरनेम को छोड़ करके डॉट ब्लॉगस्पॉट डॉट कॉम होता है। जैसे कि मान लीजिए मैं अपना डोमेन चुनता हूँ सूरज, सूरज अपना कस्टम ओ, मतलब यूज़र नेम चुनता हूँ तो वहाँ पर ऑटोमेटिक लिखा आएगा Suraj dot blogspot dot com. ये कस्टम डोमेन भी आपको उसके साथ मिलता है। इसके अलावा एक S S L certificate H T T P S indexing करके मिलता है, बाहर से नहीं मिलता, उसके अंदर ही रहता है, बस आपको एक्टिवेट करना रहता है। अगर हाँ आप चाहते हैं कि आप जैसे मेरा नाम सूरज है और मुझे सूरज के नाम से अपनी वेबसाइट बनानी है या SKP Technical के नाम से बनाना है, तो मैं अगर चाहता हूँ कि मेरी website S K P technical dot blogspot ना होकर SKP Technical ओनली हो, तो आप एक सौ डेढ़ सौ रुपये दो सौ का कस्टम डोमेन बाई कर सकते हैं, वरना कोई ज़रूरत नहीं, उसके बावजूद भी वो मोनेटाइज हो ही जाता है। तो दोस्तों मैं बात करूँ, ये चलो हो गया फ्री, यहाँ से आप जीरो परसेंट यानी कि एक भी रुपया लगाए बिना blogging स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर हम दूसरी तरफ बात करें वर्डप्रेस की, तो वर्डप्रेस दोस्तों पेड होता है, क्योंकि उसको होस्ट करने के लिए आपको एक होस्टिंग की ज़रूरत पड़ेगी, आपको एक उसके साथ एक डोमेन चाहिए होगा और उसको चलाने के लिए और उसको सिक्योर रखने के लिए एसएसएल सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी। अब दोस्तों मैं बात करूं कि एसएसएल सर्टिफिकेट वगैरह क्या है या ये सब क्या है, तो दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप SSL certificate, hosting, custom domain, sub domain, इन सब के बारे में, एच टी टी पी एस क्या है, ये सब के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं आप लोगों के लिए एक पर्टिकुलर वीडियो इस पर बना दूंगा आखिर ये सब चीज़ें होती क्या हैं। तो दोस्तों चलिए हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी आप मतलब वर्डप्रेस पर अगर आप blogging स्टार्ट करना चाहते हैं और ब्लॉगर पे अगर आप फ्री में स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप ब्लॉगर पे जा सकते हैं, और अगर आप वर्डप्रेस पे ही डायरेक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको ये सारे खर्चे लगते हैं। अब बात करें दोनों में दोस्तों के दोनों में बेस्ट कौन है, क्योंकि ये तो आप लोग जानना ही चाहते होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप आपके पास बिल्कुल पैसे नहीं हैं, ठीक है, आपके पास ज़ीरो पैसे हैं और आप कहीं से उसकी व्यवस्था नहीं कर सकते, आप परेशान हो जाएंगे, तो आपके लिए सबसे बेस्ट ब्लॉगर है। लेकिन दोस्तों अगर आप, आप एक लॉन्ग टर्म तक जाना चाहते हैं और एक प्रोफेशनल वेबसाइट के साथ, तो आपको वर्डप्रेस से ही स्टार्ट करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ब्लॉगर में आपको जो भी फीचर्स मिलते हैं वो मिलते तो हैं, लेकिन वो बहुत ही लिमिटेड होते हैं और उसमें कस्टमाइजेशन ज़्यादा बिल्कुल पॉसिबल नहीं होता। जो भी थीम आप अपलोड करते हैं, चाहे वो डिफ़ॉल्ट थीम हो या कहीं से डाउनलोड करके, उसमें ज़्यादा कस्टमाइज आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, आप एक लिमिट तक ही कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मैं बात करूँ वर्डप्रेस की, तो वर्डप्रेस में बहुत सारे ऐसे मतलब प्लगइन्स या सॉफ्टवेयर आपको मिल जाते हैं, जैसे एलिमेंटर हो गया, वीपी एडिटर हो गया। इनकी मदद से आप जिस टाइप की चाहे उस टाइप की एक प्रोफेशनल वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं और जो मर्जी चाहे उस तरह का मतलब वेबसाइट बना सकते हैं। जो जो सर्विसेज आप देना चाहें वो चीज़ें उसमें ऐड कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वर्डप्रेस में आप अपनी वेबसाइट को अधिकतम सबसे ज़्यादा फास्ट बना जा सकते हैं। और अगर बात करें कि किस पे सबसे ज़्यादा पैसे की कमाई होती है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ब्लॉगर जो है आपको स्टार्टिंग में तो फ्री में सिस्टम प्रोवाइड करता है, लेकिन जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो जो उसने आपको होस्टिंग, एसएसएल सर्टिफिकेट वगैरह सब चीज़ें फ्री में प्रोवाइड कर रखी हैं, उसके बदले वो आपसे पैसे लेना स्टार्ट कर देता है। और एक बात मैं बताऊं दोस्तों कि ब्लॉगर में जो है, जो अगर आप बाहर से कहीं से थीम डाउनलोड करके देते हैं और वह ऑफिशियल या अपडेटेड या फ्री वर्जन हुई, तो ऐसी सिचुएशन में उसका हैक होने का ख़तरा ज़्यादा रहता है। या हो सकता है कि मतलब उस पर ऑटोमेटिक क्लिक्स आएँ, क्योंकि उसका कंट्रोल किसी और के पास रहता है। वो फ्री ज़रूर होती है, लेकिन आप जानते हैं दोस्तों कोई किसी को कुछ भी फ्री नहीं देता है, कहीं ना कहीं उसका उसमें स्वार्थ या मकसद छिपा ही होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ऐसी वेबसाइट्स का ब्लॉगर वगैरह ज़्यादातर हैक होने का ऐसी मतलब न्यूज़ेस आई हैं तो ख़तरा रहता है। तो दोस्तों वर्डप्रेस की बात करें तो वर्डप्रेस में एसएसएल सर्टिफिकेट होने की वजह से वो 100% सिक्योर होती है। अब दोस्तों बात करें कि आखिर हम किससे स्टार्ट करें, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जैसा मैंने बताया, अगर आपके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है तो आप स्टार्टिंग ब्लॉगर से कर सकते हैं। जब आपके मतलब आपका ब्लॉगर की वेबसाइट जो है वो पॉपुलर हो जाएगी, उससे पैसे कमाने लग जाएंगे, तो आप उसी कमाए हुए पैसे में से थोड़े से हिस्से को जो है निकाल करके एक प्रीमियम और अच्छी क्वालिटी की होस्टिंग बाई कीजिए। होस्टिंग बाई करने के बाद आप वहाँ पर एक डोमेन वगैरह ऐड करके अपना एक अच्छा वेबसाइट बना लीजिए। क्योंकि दोस्तों कोई कितना भी बड़ा बड़ा ब्लॉगर क्यों ना हो, बड़े से बड़ी वेबसाइट क्यों ना हो, उसको एक दिन वर्डप्रेस पे आना ही पड़ता है। क्योंकि दोस्तों वर्डप्रेस पे अगर नहीं आएगा तो कभी ना कभी उसके साथ धोखा हो सकता है। स्टार्टिंग के लिए ब्लॉगर, बट बाद में वर्डप्रेस। अब बात करते हैं कि आखिर अगर हम वर्डप्रेस से ही शुरुआत करें तो क्यों ना। तो दोस्तों ये और अच्छी बात है, क्योंकि दोस्तों जब भी कभी आप ब्लॉगर से हट करके वर्डप्रेस पे आते हैं तो कुछ ना कुछ आपके सर्च इंजन पे और बहुत सारी चीज़ों पे असर पड़ता है। अगर मैं खुद की बात करूं तो मेरी वेबसाइट जो माई सॉल्यूशन हिंदी के डॉट कॉम के नाम से चलती थी, उसकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। पर डे उसमें फाइव टू टेन डॉलर्स की इनकम होती थी। बट दोस्तों अभी मैं बताऊँ कि कुछ दिन पहले जब मैंने उसको इंडेक्स किया वापस से, तो उसका सर्च इंजन पे फ़िलहाल मतलब मतलब जो मैं होम पेज है उसका सर्च इंजन में कोई खास असर नहीं पड़ा। लेकिन दोस्तों अगर मैं बात करूं इनकम पर, तो इनकम पर काफ़ी असर पड़ गया, क्योंकि जो पहले ट्रैफिक्स आते थे वो ट्रैफिक लगभग 95% घट गए हैं। हालांकि दोस्तों ये ट्रैफिक इंक्रीज होते ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक महीने के अंदर सारी चीज़ें वापस से रिकवर हो जाएंगी।
अब दोस्तों चलिए हम आगे बात करते हैं कि आखिर मतलब जैसे हम वर्डप्रेस से ही स्टार्ट करते हैं तो हमें क्या कुछ प्रॉफिट है? तो जी हाँ दोस्तों, प्रॉफिट है। दोस्तों मैं आपको बात करूं अर्निंग्स के मामले में, दोस्तों अगर जो भी एडवर्टाइजमेंट से अर्निंग होती है, अगर आप ब्लॉगर डॉट कॉम पे हैं यानी ब्लॉगर के प्लेटफॉर्म पर हैं, तो जो भी आपको अर्निंग्स होगी उस अर्न, टोटल अर्निंग का 52% हिस्सा गूगल आपको देगा और 48% हिस्सा खुद रख लेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप वहीं पर होस्टिंग या मतलब वर्डप्रेस में हैं तो जाहिर सी बात है अपनी होस्टिंग वगैरह आपने अपना खुद ही परचेज़ किया होगा, तो वहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि अर्निंग का मतलब जो आ, वहाँ पर हिस्सा होता है, वहाँ पर आपको ब्लॉगर पर 52% लेकिन वर्डप्रेस में वो आपको 72% हिस्सा देता है, क्योंकि 20% हिस्सा वो आपको एक्स्ट्रा इसलिए देता है क्योंकि आपने अपनी खुद की होस्टिंग वहाँ पे लगा रखी है। तो इससे दोस्तों इनकम थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है, यानी कि अगर कहीं पर आप 55, जहाँ पर आप बावन रुपये कमा रहे हैं वहाँ पे आप बहत्तर रुपये कमाएंगे, यानी कि 20 रुपये आप ज़्यादा कमाएंगे। तो दोस्तों मैं समझता हूं कि आपको ब्लॉगर के बारे में एक अच्छी जानकारी मिल गई होगी। अगर कोई क्वेश्चंस या कोई क्वेरी छूट गई हो तो प्लीज़ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिखिए, और आप लोग प्लीज़ बताइए कि हमारा ये blogging का जो सीरीज स्टार्ट करने का जो चांसेस है ये आपको कैसा लगा। और दोस्तों अगर आप लोग वाकई में blogging को लेकर के सीरियस हैं तो मुझे इस वीडियो में काफ़ी सारे कमेंट्स चाहिए ताकि मुझे लगे कि हाँ आप लोग सीरियस हैं, और बाकी की बातें हम नेक्स्ट से करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि हमारी blogging का जो पहला सीरीज होगा वो स्टार्ट होगा होस्टिंग, कस्टम डोमेन का है, इन्हीं सारी चीज़ों से। और मैं आपको दोस्तों बता दूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कि मैंने एक गुड्सो सॉरी मैंने एक डार्कसो डॉट कॉम नाम से एक वेबसाइट स्टार्ट की है। उस वेबसाइट पर आप विजिट कर सकते हैं, वहाँ तमाम तरीके की सर्विसेज ऐड की गई हैं जो कि फ्री से लेकर के पेड तक ही हैं। आप उनको जा कर के विजिट कीजिए, अपनी रिक्वायर्ड से लेकर के सर्विस को सेलेक्ट कीजिए और वहाँ पर ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे एग्जीक्यूटिव्स आपसे कांटेक्ट कर लेंगे और आपको उस तरह की पूरी हेल्प करेंगे। दोस्तों हमारी वेबसाइट्स पर 99% सॉफ्टवेयर लगभग फ्री है, वो सॉफ्टवेयर जो कि आपको लगभग 10 से 15 हज़ार में बाहर मिलते हैं एवरी तरह के। अगर कोई सॉफ्टवेयर आपको वहाँ पे नहीं मिलता है तो आप कॉन्टैक्ट का फॉर्म भर के भेज दीजिए, आपसे हम जल्दी कॉन्टैक्ट करेंगे और आपको वो सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल करवाएंगे, बल्कि वह भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। चलिए दोस्तों मिलेंगे फिर किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।